हाय एवरीवन, आज के लेक्चर में हम समझेंगे primary secondary tertiary alcohol क्या होता है, या फिर जिसको हम बोलते हैं one degree, two degree, three degree alcohol. तो ये सेम हमारा डिग्री ऑफ कार्बन के जैसे है, जैसे हमारा primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon होता है, वैसे ही ये अल्कोहल्स भी होते हैं। जैसे हमने लिया यहाँ पे C H two O H, ठीक है, एंड इधर कोई एक कार्बन ग्रुप अटैच है, तो क्या आपको देखना है? आपको ओ एच नहीं देखना है, आपको कार्बन देखना है जिस ओ एच से कार्बन अटैच है। तो ये कार्बन से अटैच है, इधर ये कितने कार्बन से अटैच है, मान लीजिए C H three O H, ठीक है, C H three C H two O H. तो ये जो कार्बन है जिससे ओ एच अटैच है वो कितने कार्बन से अटैच है, सिर्फ वन। तो इसको हम बोलेंगे primary alcohol. क्या बोलेंगे? Primary alcohol, या फिर क्या बोलेंगे, वन degree alcohol. क्लियर है? अगला एग्जाम्पल देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हमने लिया C H three C H C H three O H, ठीक है, ये हमारा कौन सा अल्कोहल है? तो आपको क्या देखना है, जिस ओ एच से, जिस अल्कोहल से, जिस कार्बन से ये ओ एच अटैच है, तो इस कार्बन से ये ओ एच अटैच है, ये कार्बन कितने और कार्बन के साथ अटैच है, तो वन एंड टू, ये जो कार्बन है टू कार्बन से अटैच है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा secondary, secondary alcohol, या फिर क्या हो जाएगा टू degree alcohol. ठीक है, primary होगा वन डिग्री जब सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा होगा, secondary टू कार्बन से जुड़ा होगा, टर्शियरी में तीन कार्बन से जुड़ा होगा। अगला एग्जाम्पल सपोज हमने लिया C H three C C H three C H three then O H. अब इसमें बताइए ये primary है, secondary है या टर्शियरी है? तो आपको क्या देखना है, जिस ओ एच से कार्बन, जिस कार्बन से ओ एच ये जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से ये ओ एच डायरेक्टली अटैच है, तो आपको इसको देखना है ये कितने कार्बन से है, one two three, three carbon से ये अटैच है ना, ये वाला कार्बन, तो ये क्या हो जाएगा टर्शियरी, tertiary alcohol, या फिर हम इसको क्या बोलेंगे थ्री degree alcohol. क्वाटरनरी होता है क्या? क्वाटरनरी नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे एक ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है एंड कार्बन मैक्सिमम फोर बॉन्ड्स का फॉर्मेशन करता है, इसकी वैलेंसी फोर होती है। चलिए अब आप बताएंगे कौन primary है कौन secondary है। C H three C H two है, ठीक है, double bond C H bond C H two and O H, ठीक है, हमारे पास ये एक compound है, तो ये primary alcohol है, secondary है या tertiary alcohol है। तो देखिए ये जो ओ एच है इस वाले कार्बन से अटैच है ना, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, सिर्फ और सिर्फ वन, तो ये हमारा क्या हो जाएगा primary alcohol, या फिर हम क्या बोलेंगे इसको वन degree alcohol.
Compound में हम देखते हैं OH हमारा कहाँ है, यहाँ पे है, ये इस वाले कार्बन से अटैच है। जो OH है उसके जिस कार्बन से वो अटैच है उसको आप गोला बना लीजिए, ठीक है, तब क्लियरिटी ज़्यादा आएगी। ये तो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन नहीं देखना है। इधर एक कार्बन है, इधर एक कार्बन है। ये जो कार्बन है जिससे OH जुड़ा हुआ है, अटैच है, वो कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, टू कार्बन से अटैच है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा टू degree alcohol होगा, या फिर हम इसको बोलेंगे secondary alcohol. ये वाला ये है कार्बन जिससे OH जुड़ा हुआ है, तो ये कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, वन टू थ्री, तो ये हमारा क्या होगा, थ्री degree alcohol होगा, या फिर जिसको बोलेंगे tertiary alcohol. चलिए इसमें देखते हैं, ये जो हमारा alcohol है ये किस कार्बन से अटैच है, इस वाले से। ये कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा है, वन यहाँ पे है एंड वन यहाँ पे। ये जो कार्बन है टू कार्बन से अटैच है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा टू degree alcohol होगा, ठीक है, हमने टू डिग्री लिख दिया है। ये जो alcohol है ये इस वाले कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, वन एंड टू, तो ये भी क्या होगा हमारा टू degree alcohol होगा। इसमें देखते हैं ये जो OH है इस वाले कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, वन टू एंड थ्री, तो ये हमारा क्या हो जाएगा थ्री degree alcohol होगा, ठीक है। इसमें हम देखते हैं इस OH की बात करें तो ये किस कार्बन से अटैच है, इस वाले से। ये कार्बन कितने और कार्बन से अटैच है, तो सिर्फ और सिर्फ वन। ये जो कार्बन है ये एक ही कार्बन से जुड़ा है, ठीक है। ये जो कार्बन है ये दो कार्बन से जुड़ा है, तो हमें क्या देखना है, ये वाला, तो ये कार्बन सिर्फ वन कार्बन से ही अटैच है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा वन degree alcohol होगा। इसकी बात करें तो ये इस वाले कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, वन एंड टू, तो ये हमारा क्या हो जाएगा टू degree alcohol होगा। ऑलराइट, इसकी बात करें इस OH की, तो ये इस वाले कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, वन टू एंड थ्री, तो ये जो alcohol है हमारा क्या होगा, थ्री degree alcohol होगा। ऑलराइट, चलिए इसमें देखते हैं ये जो alcohol है कितने कार्बन से अटैच है, ये जो alcohol है ये इस वाले कार्बन से अटैच है, और ये कार्बन कितने अगले कार्बन से अटैच है, वन एंड टू, तो ये हमारा क्या हो जाएगा टू degree alcohol होगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आपको डिग्री ऑफ कार्बन ही देखना है जिससे OH अटैच है। इस OH की बात करें तो इसके साथ अटैच है, लेकिन ये बेंजीन रिंग है, इसमें एंड इसमें डिफरेंस है, ये साइक्लोहेक्सेन है, ये बेंजीन रिंग है। तो जब बेंजीन रिंग से डायरेक्टली OH अटैच होता है तो इसको हम alcohol नहीं फिनॉल कहते हैं। क्या कहेंगे इसको, फिनॉल। ये हमारा क्या है, फिनॉल है, alcohol नहीं है, ठीक है। इसमें आते हैं, ये OH इस वाले कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, ओनली वन कार्बन से, तो ये हमारा क्या होगा, वन degree alcohol होगा। ऑल राइट, और एक दो एग्जाम्पल बताते हैं फिर लेक्चर को एंड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने लिया, हमारे पास हो गया बेंजीन रिंग एंड हमने लिया C H O H and C H three. Next हमने लिया benzene ring, then C C H three O H and C H three, ठीक है। इन दोनों में आप बताएंगे कौन सा हमारा 1 डिग्री है, कौन 2 डिग्री है, कौन 3 डिग्री है। तो इस अल्कोहल की बात करें तो इस वाले कार्बन से ये अटैच है, ऑल राइट। ये जो कार्बन है कितने कार्बन से अटैच है, 1 एंड 2। यहाँ पे भी एक कार्बन है, एक कार्बन ये वाला है, तो कितने कार्बन से ये अटैच है, 2 कार्बन से। तो ये हमारा क्या होगा, 2 डिग्री अल्कोहल होगा, जिसको हम बोलेंगे secondary alcohol. ये जो OH है इस कार्बन से अटैच है, ये कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, 1 2 एंड 3, टोटल 3 कार्बन से अटैच है। तो ये वाला OH हमारा क्या होगा, ये 3 डिग्री अल्कोहल होगा, ठीक है। अब हम आपको एक होमवर्क देते हैं जिसमें आपको बताना होगा कि इसमें कितने 1 डिग्री, कितने 2 डिग्री एंड कितने 3 डिग्री OH प्रेजेंट हैं। So this is your homework. इसमें क्या लिखा है, how many 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol present in this compound. ये हमारे पास कोई कंपाउंड है, इसमें आपको बताना है कि कितने 1 डिग्री अल्कोहल है, कितने 2 डिग्री अल्कोहल है एंड कितने 3 डिग्री अल्कोहल है, ठीक है।